वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे YouTube channel कंप्यूटर एंड टेक्निकल एजुकेशन। दोस्तों, मैं आज आपको बताऊंगा कि यूपी स्कॉलरशिप करेक्शन डेट आ गई है, उसे आप कैसे करेक्शन कर सकते हैं। तो यहाँ पे वीडियो में लास्ट तक दोस्तों आप बने रहे। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे मैं सरकारी रिजल्ट यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ और यहाँ पे इंटरफेस आ गया है। मैं सबसे पहले वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे दोस्तों इंटरफेस इस प्रकार से ओपन होके आपको दिखाई देगा। आपको स्क्रॉल बार डाउन करते हुए नीचे चले आना है और यूपी स्कॉलरशिप करेक्शन 2020 यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। इस तरह से आपका इंटरफेस दिखाई देगा। आपको स्क्रॉल बार सबसे नीचे करके आएंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा लॉगिन फॉर ऑनलाइन करेक्शन, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। क्लिक हर पे आपको क्लिक करना होता है। जब आप क्लिक हर पे क्लिक करेंगे तो इंटरफेस कुछ इस प्रकार से आपका दिखाई देगा। छात्रवृत्ति एवं शुल्क प्रतिपूर्ति, यहाँ पे आपको स्टूडेंट मिल जाएगा, होम मिल जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों अगर आपके पास मोबाइल है तो थ्री डॉट का ऑप्शन होगा, उस पर आप क्लिक करेंगे, नहीं तो यहाँ से क्लिक कर लेंगे। तो यहाँ पे मेरा रिन्यूअल है तो रिन्यूअल करूँगा। Post matric, high school, inter और अदर देन डिप्लोमा वाले स्टूडेंट। तो यहाँ पे दोस्तों डिप्लोमा वाले स्टूडेंटों के लिए मैं यहाँ पे बता रहा हूँ पोस्ट मैट्रिक अदर देन। तो यहाँ पे मैं लॉगिन पे क्लिक करता हूँ, जो कि मेरा रिन्यूअल है। तो यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन आ गया है। मैं यहाँ पे अपना registration number, password, date of birth, ये दोस्तों आपको अपने पास रखे रहे तभी आप इसको देख सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैं अपना रजिस्ट्रेशन नंबर जो भी है वो यहाँ पे टाइप कर दूंगा। तो रजिस्ट्रेशन नंबर दोस्तों जब मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ, उसके बाद यहाँ पे मैं कैप्चर कोड टाइप करके सबमिट करूँगा। तो यहाँ पे मेरा दोस्तों स्टेटस दिखाई देगा कि जो भी करेक्शन है वो आप कैसे किस प्रकार से कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं कैप्चर कोड इंटर करूँगा 58627। उसके बाद दोस्तों नीचे आपको सबमिट का बटन मिल जाएगा, सबमिट पे क्लिक कर देना होता है। फॉरगेट पासवर्ड दोस्तों अगर आपका पासवर्ड भूल गया तो फॉरगेट भी कर सकते हैं। सबमिट पे दोस्तों मैं क्लिक करता हूं तो कुछ इस प्रकार से इंटरफेस दिखाई देगा, जो कि आप यहां पे देख सकते हैं। आवेदन की स्थिति दोस्तों अभी नहीं आई हुई है, ये वी आर सॉरी बोलेगा तो मैं इस पर नहीं क्लिक करूंगा, लेकिन आपको अगर करेक्शन करना है तो मैं यहाँ पे आपको बताऊंगा। सो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं एक स्टूडेंट है जो कि यहाँ पे दिखाई दे रहा है। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देखेंगे आवेदन पत्र के संशोधन करें। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों अगर संशोधन करना चाहते हैं कुछ भी, जैसे कि यहाँ पे ग्रीन है यानी मेरा सही है, अगर आप कुछ भी करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करके आप सुधार कर सकते हैं, या तो संस्था में जमा करने हेतु आवेदन पत्र प्रिंट करें। तो मैंने इसको सबमिट कर दिया है। उसके बाद मैं अगर प्रिंट करना चाहता हूँ, फिर से स्टेटस मैं भूल गया हूँ, तो यहाँ पे दोस्तों आपका पुनः इस प्रकार से ओपन होकर दिखाई देगा। अगर आप डिटेल फिर से निकालना चाहते हैं, फिल करना चाहते हैं, तो इस प्रकार से दोस्तों आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर दें। इसी प्रकार की वनडे एग्जाम से संबंधित, ऑनलाइन फॉर्म से संबंधित, स्टेटस से संबंधित आपको वीडियो जानकारी मिलती रहेगी। सो फ्रेंड्स वॉच करने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को शेयर करें।